दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम एक ऐसे credit card के बारे में बात करने वाले हैं जो credit card आपको लाइफ टाइम के लिए फ्री मिलता है, यानी कि इसमें कोई ज्वाइनिंग फीस, कोई भी एनुअल फीस आपको देने की जरूरत नहीं पड़ती है। अगर आपने एक बार इस credit card को ले लिया, जब जरूरत पड़े तब आप उसका यूज कर सकते हो। अगर आपने credit card रखा हुआ है तो भी आपको यहाँ पर कोई भी चार्जेस वगैरह देने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और सबसे मजे वाली बात यह है कि इस credit card में आपको यहाँ पर अप टू फाइव परसेंट तक का कैशबैक देखने को मिल जाता है। इसके अलावा इस credit card में आपको अच्छे खासे रिवॉर्ड पॉइंट मिलते हैं। इस credit card में आपको Airport का Lounge access भी देखने को मिल जाता है। जी हाँ, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं kiwi credit card के बारे में, जो कि credit card अपने आप में one of the best credit card है। kiwi credit card के बारे में और कुछ बात करने से पहले मुझे लगता है कि ये जानना जरूरी है भाई, kiwi credit card में आपको क्या क्या बेनिफिट देखने को मिलते हैं। जैसा कि आपने अपने credit card का यूज करते हुए अगर आपने पचास रुपए का एक्सपेंड किया तो उस पर आपको चार रिवॉर्ड पॉइंट मिलेंगे, या फिर कह सकते हैं चार कीवी पॉइंट मिलेंगे। यहाँ पे जो पॉइंट होता है वो कीवी पॉइंट बोला जाता है। वहीं अगर आपने हंड्रेड रुपये एक्सपेंड किया तो वहां पर आपको आठ कीवी पॉइंट मिलेंगे। अब यहाँ पर एक बात समझना जरूरी है भाई, एक कीवी पॉइंट की वैल्यू क्या होती है। एक कीवी पॉइंट की वैल्यू होती है यहाँ पे जीरो पॉइंट टू फाइव पैसा, यानी कि पच्चीस पैसा होती है। अगर आपने सौ रुपए एक्सपेंड किया, इस हिसाब देखें करीब आपको दो परसेंट का बेनिफिट देखने को मिल जाता है। इसके अलावा जैसा कि मैंने बताया कि भाई इस credit card पे आपको अप टू फाइव परसेंट तक का कैशबैक मिलता है। तो ये कैशबैक किस तरीके से मिलता है, किस तरीके से काम करता है, चलो एक बार इसके बारे में हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। अगर आप यूपीआई के थ्रू कोई भी पेमेंट करते हो उस पर आपको पांच परसेंट तक का कैशबैक मिलता है, लेकिन इसका कैलकुलेशन आप इस तरीके से समझ सकते हैं, इस तरीके से आपको करना पड़ेगा। अगर आपने एक साल के अंदर अगर आप यूपीआई के थ्रू पचास हजार रुपए तक का एक्सपेंड करते हैं, उस केस में देखेंगे आपको यहाँ पे तीन परसेंट तक का कैशबैक देखने को मिल जाएगा। वही अगर आपकी जो ट्रांजेक्शन होती है अगर एक साल के अंदर एक लाख से प्लस की हो जाती है तो उस, उस केस में आपको यहाँ पे चार परसेंट तक का कैशबैक देखने को मिल जाता है। और वहीं जो आपकी ट्रांजेक्शन है वो डेढ़ लाख से प्लस हो जाती है तो उस केस में आपको यहाँ पे पांच परसेंट तक का कैशबैक देखने को मिल जाता है। जैसा कि मैंने बताया कि आपको अगर पचास हजार रुपए, एक लाख रुपए, डेढ़ लाख रुपए एक्सपेंड करने में आपको यहाँ पे कैशबैक मिलता है, सेम उसी तरीके से अगर आपने पचास हजार रुपए एक्सपेंड कर लिया है तो आपको यहाँ पर एक Airport का Lounge access मिल जाएगा। अगर आपने यहाँ पर एक लाख रुपए एक्सपेंड कर लिया तो आपको यहाँ पर दूसरा Airport का Lounge access मिल जाएगा। अगर आपने यहाँ पे डेढ़ लाख रुपए एक्सपेंड कर लिया तो आपको यहाँ पे तीसरा Airport का Lounge access देखने को मिल जाएगा। यानी कि एक साल में इस तरीके से आप यहाँ पे तीन Airport का Lounge access भी ले सकते हैं। और यहाँ पर एक बात और भी क्लियर करना चाहूंगा, जो यूपीआई ट्रांजेक्शन की बात हो रही है तो कहीं आपके दिमाग में ऐसी बात नहीं आनी चाहिए कि भाई चलो मैं अपने घर के परिवार में अपने फ्रेंड फैमिली में किसी के पास स्कैन करके पेमेंट करके दो परसेंट का कैशबैक लेता रहूंगा, तो भाई ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। बल्कि आपको एक मर्चेंट पे करना पड़ेगा, यानी कि आपने कहीं पर शॉपिंग किया है, कुछ भी खरीदा है, वहां पर आप जो भी ट्रांजेक्शन करते हो यूपीआई के, उस पर आपको एक कैशबैक देखने को मिल जाएगा। अब आपका एक सवाल ये भी बनना चाहिए कि भाई अगर जो हमने यूपीआई ट्रांजेक्शन कर रखा है, इसके अलावा अगर हम अदर कोई और भी ऑनलाइन ट्रांजेक्शन करते हैं मर्चेंट पे, तो भाई हमें वहां पर कोई कैशबैक मिलेगा या नहीं मिलेगा। उस केस में आपको यहाँ पे जीरो पॉइंट फाइव परसेंट का कैशबैक देखने को मिल जाता है। जैसा दोस्तों अगर आपके पास कोई credit card नहीं तो आप इस credit card को ले सकते हो और आपको अच्छा खासा कैशबैक देखने को मिल जाता है। अगर आप इस समय इस credit card को अप्लाई करोगे तो आपको इंस्टेंटली जनरेट होकर मिल जाता है। और वैसे भी ये credit card आपको वर्चुअल फॉर्म में मिलता है, अगर आपको अप्लाई होने के बाद मिलता है आप इसका तुरंत यूज भी कर सकते हो। लेकिन अब इस credit card को अप्लाई करने से पहले इस credit card की एलिजिबिलिटी के बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए। अगर मैं आपके यहाँ पर एज लिमिट के बारे में बात करूं तो अगर आपकी एज पच्चीस से लेकर के साठ है तो आप इस credit card के लिए एलिजिबल हो जाते हो। वहीं पर अगर आपका सवाल ये बनता है भाई अगर इस credit card को हम लेने वाले हैं तो हमारा CIBIL कितना होना चाहिए, CIBIL अगर आपके यहाँ पे 720 या 720 से प्लस है तो आप इस credit card को आराम से ले सकते हो। वहीं अगर हम बात करें, अगर आप एक सैलरी पर्सन हो या सेल्फ एम्प्लॉयर हो, अगर आपकी साल की इनकम अगर तीन लाख रुपए तक होती है तो आप इस credit card के लिए एलिजिबल हो जाते हो। सो इस वीडियो में मैंने आपको ये बताया कि इस credit card के क्या क्या बेनिफिट है, उस credit card की क्या एलिजिबिलिटी है और इस credit card को अप्लाई करने का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, उस पर क्लिक करके जाकर इस credit card को आप अप्लाई कर लीजिए। फिलहाल इस वीडियो के लिए एक लाइक करिए, चैनल सब्सक्राइब करिए, कोई भी डाउट हो प्लीज कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं किसी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।